रेल मंत्री पियुश गोयल का कहना है कि अब अगर पट्रियों के रखरखाव के कारण अगर रविवार को कोई भी ट्रेन पांच घंटे लेट होती है तो ट्रेन में मौजूद यात्रियों को फ्री में खाना दिया जाएगा पियुश गोयल ने कहा कि रेलवे अपनी संपत्यों के नियोजित रखरखाव के कारण रविवार को पांच छे घंटे ट्रेन के विलंब होने पर ट्रेन में आरक्षित टिकट पर यात्रा कर रहे यात्रियों को मुफ्त में भूजन वजलपान प्रदान करेगी साथ ही ये भी कहा कि वे अनारक्षित टिकट पर यात्रा कर रहे यात्रियों को भी मुफ्त भूजन प्रदान करने पर विचार कर रहे हैं मंत्री ने कहा कि 15 अगस्त को रेलवे की नई समय सारनी लाई जाएगी जिसमें यात्रियों को पट्रियों पर चले रहें रखरखाव के काम के कारण नियमित ट्रेनों के लेट होने की सूचना दी जाएगी रेल मंत्री ने कहा कि पिछले साथ आठ दिनों से मैंने साथ रेलवे जौन के महा प्रबंदकों के साथ समीक्षा बैठके की हैं हमने नियुजित तरीके से रेलवे समपत्यों के रखरखाव का कारेप चलाने का फैसला किया है उन्होंने कहा समय पालन में सुदार के लिए कोशिश की जाएगी और सुरक्षा को लेकर कोई समझोता नहीं किया जाएगा